प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Vinita Nirban, MLV government college Bhilwara. आज हम मुद्रास्फीति पर नियंत्रण के उपचार या उपाय के बारे में अध्ययन करेंगे। मुद्रास्फीति के आर्थिक, राजनीतिक एवं सामाजिक दुष्परिणामों की व्यापकता एवं गंभीरता को देखते हुए उसके नियंत्रण के उपायों की उपेक्षा नहीं की जा सकती। वास्तव में मुद्रा प्रसार का प्रमुख कारण उत्पादन की तुलना में प्रभावपूर्ण मांग यानी इफेक्टिव डिमांड का अधिक होना होता है। अतः मुद्रास्फीति नियंत्रण की नीति का उद्देश्य प्रभावपूर्ण मांग को उत्पादन स्तर तक घटाना है और साथ ही साथ ऐसे उपाय अपनाना है जिससे उत्पादन स्तर में भी वृद्धि हो अथवा कुल पूर्ति बढ़ाना संभव हो सके। इस प्रकार मुद्रास्फीति के नियंत्रण के उपाय निम्न प्रकार हैं। ए है मौद्रिक उपचार या मौद्रिक उपाय। मौद्रिक उपचार के अंतर्गत साख तथा मुद्रा की मात्रा कम किए जाने के प्रयास किए जाते हैं, जिससे कि मुद्रा की पूर्ति में कमी हो और मौद्रिक आय को कम किया जा सके। मौद्रिक उपचार के अंतर्गत पहला है चलन मुद्रा की मात्रा में कमी। केंद्रीय बैंक द्वारा नोटों तथा पत्र मुद्रा निर्गमन के नियम को कड़ा करके नए नोट कम छापने तथा इसी प्रकार से प्रचलित मुद्रा को खराब घोषित करने अर्थात विमुद्रीकरण से भी मुद्रा बाजार में मुद्रा की मात्रा में कमी की जा सकती है। जैसे कि भारत में एक हजार रुपये का नोट प्रचलन में बंद कर दिया गया। नेक्स्ट है साख नियंत्रण। साख नियंत्रण का अभिप्राय साख की मात्रा में कमी लाना है, जिससे कि मौद्रिक आय को कम किया जा सके और नए विनियोगों को हतोत्साहित करना है। इसके अंतर्गत बैंक दर में वृद्धि, खुले बाजार में प्रतिभूतियों की बिक्री, न्यूनतम जमा कोषों में परिवर्तन, सीधी कार्रवाई और चयनित साख नियंत्रण आदि द्वारा वृद्धि की जाती है, जिसे हम केंद्रीय बैंक की साख नियंत्रण नीति के अंतर्गत पढ़ चुके हैं।
मुद्रा प्रसार या मौद्रिक नीति की कुछ सीमाएँ भी हैं, जिसके अंतर्गत पर्याप्त कठोरता असंभव है। बैंक दर मुद्रा प्रसार के समय असफल रहती है और केवल मौद्रिक नीति से ही मुद्रा प्रसार का नियंत्रण संभव होता है। अतः अन्य प्रकार के उपचार भी साथ साथ करने पड़ते हैं। बी है मुद्रास्फीति नियंत्रण के राजकोषीय या प्रशुल्क संबंधी उपाय। मुद्रा नियंत्रण में या मुद्रास्फीति नियंत्रण में राजकोषीय नीति बहुत अधिक प्रभावी होती है। इसके अंतर्गत निम्न उपायों का समावेश किया जा सकता है। करों में वृद्धि तथा नए कर लगाना। सरकार पुराने करों में वृद्धि तथा नए कर लगाकर न केवल अपनी आय में वृद्धि करती है, वरन लोगों की क्रय शक्ति में कमी भी करती है, जिससे कि प्रभावी मांग कम होती है और मूल्यों पर नियंत्रण हो सकता है। इसके साथ ही साथ उत्पादन पर नियंत्रण न लगाते हुए मांग को सीमित करना भी इसका उद्देश्य होता है। नेक्स्ट है सार्वजनिक ऋणों में वृद्धि। करों से जन असंतोष बढ़ता है, अतः लोगों के पास क्रय शक्ति को कम करने का दूसरा उपाय उनसे ऋण लेना है। ऋण की मात्रा प्रभावपूर्ण मांग में कमी तथा मूल्यों में नियंत्रण करने में सहायक सिद्ध होती है। नेक्स्ट है बचतों को प्रोत्साहन। सरकार बचतों को प्रोत्साहन देकर भी क्रय शक्ति के वर्तमान उपयोग पर रोक लगा सकती है। ये बचतें अनिवार्य की जा सकती है अथवा ऐच्छिक, दोनों का ही अच्छा प्रभाव रहता है। बचतों को प्रोत्साहित दे, प्रोत्साहन देने के लिए सरकार करों में छूट भी दे सकती है। नेक्स्ट है संतुलित बजट। सरकार मुद्रास्फीति के समय संतुलित बजट या बचत के बजट की नीति का अनुसरण कर सकती है, जिससे कि सरकारी व्यय में कमी से मूल्यों पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है सार्वजनिक व्यय में कमी। सार्वजनिक निर्माण कार्यों पर व्यय से श्रम और सामग्री दोनों की मांग बढ़ती है। अतः अगर सार्वजनिक व्यय कम किए जाए तो प्रत्यक्ष रूप से प्रभावपूर्ण मांग कम होगी और साथ ही साथ जिन लोगों को रोजगार व धन प्राप्त होता है वे मांग करते हैं, उनसे भी छुटकारा मिल जाता है। नेक्स्ट है मुद्रा का अधिमूल्यन।
विदेशों के आयात सस्ते और निर्यात महँगे हो जाते हैं और ऐसी स्थिति में दोहरा लाभ प्राप्त होता है। आयात बढ़ने से पूर्ति बढ़ती है और निर्यात कम होने से उपलब्ध पूर्ति में वृद्धि हो जाती है, जो बढ़ते मूल्यों पर नियंत्रण में उपयोगी सिद्ध होती है। नेक्स्ट है निवेशों पर नियंत्रण। अर्थव्यवस्था में विनियोगों पर प्रभावी नियंत्रण करना आवश्यक होता है। मौद्रिक नीति और राजकोषीय नीति दोनों ही मुद्रा प्रसार पर नियंत्रण करने में अधिक सरल रहती है। तीसरा मुख्य उपचार है मुद्रा स्फीति नियंत्रण में भौतिक एवं गैर मौद्रिक उपचार। भौतिक उपचारों में हम मुख्यतः निम्न बातों का समावेश करते हैं, जिनसे उपलब्ध पूर्ति में वृद्धि की जा सके और साथ ही साथ मुद्रा प्रसार को रोकने में सहायता भी प्राप्त हो सके। ए है उत्पादन में वृद्धि। इसके लिए औद्योगिक व कृषि उत्पादन में वृद्धि किए जाने का प्रयास करता है। इस हेतु वैज्ञानिक उपकरणों, आवश्यक कच्चे माल की पूर्ति, मशीनों की व्यवस्था तथा कुशल प्रबंध एवं संचालन करना अत्यंत आवश्यक होता है और यह उसी के द्वारा संभव होता है। सरकार स्वयं उद्योग खोलकर उत्पादन बढ़ा सकती है। भौतिक उपचार में दूसरा मुख्य उपचार है संग्रह प्रवृत्ति एवं कृत्रिम कमी पर रोक। सरकार मुनाफाखोरों एवं सट्टाबाजों पर या सट्टा करने वालों पर, वस्तु की संग्रह प्रवृत्ति पर करने वालों पर कठोर नियंत्रण लगाकर कृत्रिम कमी को रोक सकती है, जिससे कि उपलब्ध बिक्री योग्य पूर्ति बढ़ाई जा सके और पूर्ति बढ़ाकर मुद्रास्फीति पर किसी हद तक नियंत्रण संभव हो सकता है। नेक्स्ट है मूल्य नियंत्रण एवं राशनिंग। सरकार अपनी आर्थिक नीति के द्वारा जैसे कि वस्तुओं के अधिकतम मूल्य निर्धारित कर विक्रेताओं को बेचने को बाध्य कर सकती है। राशनिंग की नीति से आवश्यक वस्तुओं के मूल्यों में वृद्धि को रोकने में समर्थ हो सकती है। साथ ही साथ मजदूरी की अधिकतम दर को निर्धारित कर मजदूरी की नीति में सहायता कर सकती है और इसी प्रकार आवश्यक वस्तुओं की बिक्री की समूची व्यवस्था कर सरकार अपने हाथ में ले सकती है, जैसे खाद्यान्नों पर थोक व्यापार सरकार अपने हाथ में ले ले, ऐसा। और साथ ही साथ उचित मूल्य की दुकानें भी खोल सकती है। ऐसी नीतियों को अपनाकर सरकार समय समय पर मुद्रा स्फीति पर किसी हद तक रोक लगा सकती है। नेक्स्ट है आयात निर्यात नीति। वस्तुओं और सेवाओं की पूर्ति में वृद्धि के लिए सरकार आवश्यक आयातों को प्रोत्साहन दे सकती है तथा निर्यातों पर प्रतिबंध लगा सकती है। आयातों को प्रोत्साहन देने और निर्यातों पर प्रतिबंध लगाने से वस्तुओं की पूर्ति यथोचित हो सकेगी और काफ़ी हद तक मुद्रा प्रसार के प्रभाव को रोका जा सकेगा। नेक्स्ट है, लाभ वितरण पर प्रतिबंध। सरकार लाभ वितरण पर प्रतिबंध लगाकर हिस्सेदारों के लाभ को उपभोग पर व्यय करने से रोक लगा सकती है। इससे कुछ सीमा तक मुद्रा प्रसार पर नियंत्रण संभव हो सकेगा। नेक्स्ट है सट्टेबाजी पर रोक। कुछ सट्टेबाज भावी सौदों से ऊँचे मूल्यों का मनोवैज्ञानिक वातावरण उत्पन्न कर देते हैं। ऐसी स्थिति में मूल्यों का स्तर अचानक ही बढ़ जाता है और इस पर नियंत्रण करना कठिन हो जाता है और इस पर नियंत्रण करने हेतु सरकार वायदा सौदों पर रोक लगा सकती है और साथ ही साथ सट्टेबाजी के सौदों पर भी रोक लगा सकती है, जिससे कि मुद्रा प्रसार को रोका जा सके। नेक्स्ट है मजदूरी वृद्धि पर रोक। उत्पादन लागत में वृद्धि पर रोक के लिए सरकार मजदूरी वृद्धि पर रोक कर लगा सकती है और समझौता कर सकती है। उपयुक्त सभी उपायों यथा मौद्रिक उपचार और राजकोषीय उपचार तथा भौतिक उपचार, उपयुक्त सभी उपायों और उपचारों को अपनाकर सरकार समय समय पर देश में मुद्रास्फीति पर काफ़ी हद तक नियंत्रण लगा सकती है।